बड़ी खबर बड़ी जानकारी सामने आरी रुक कर रहे हैं बड़ी खबर का लौपुरस सरदार बल्लब भाई पटेल की आज जयनती मनाई जा रही है वहीं पंचकुला में दौरान रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया जा रहा है सियम अनुहरलाल ने रन फॉर यूनिटी में इस शरकत की है स्वस्थ ये बड़ी खबर बड़ी जानकारी आपको तारे रन फॉर यूनिटी को सियम ने हरी जंडी दिखाई वहीं दौरान सियम अनुहरलाल ने देजभक्ती और एकता काया पर संदेश दिया है हुआ है कि 31 अक्तुबर हर वर्ष रन फॉर यूनिटी की जंती की दिन सारे देश्वर में होती है लाखों करुणों लोग चुटे बड़े मैला पुरिष नजवान बुड़े सब इसमें भाग लेते हैं कि पिछले कई वर्षों से मुझे भी हर्स यानि वर्ष किसी न किसी स्थाप पर रहने का मौका मिलता है आज पंचकुलास्त की इस खेत्र के अंदर और एक प्रकार की एक बड़ी आत्रा पहली बार इस खेत्र मुझे लगता हुई है इसका एक संदेश रही है कि देश को आजाद कराने वाले रन बाकुरों ने अपने बलिदान दे करके पड़ी मुझकल से आजादी ली है इसकी एकतार फंडता है यह हमेशा बनी रहे यह भाव लोगों के नागरिकों के मन में आता रहे सर्दार बल्लावे पटेल इसके एक परतीक के रूप में उनकी जन्ती का दिन इसलिए चुना है कि जब देश आजाद हुआ उस समय पांच सो बासेट रियास्तों में इदेश बटा हुआ था उन्हों में बिना किसी विवाद के सब लोगों को तयार किया राज माराज चोटे बड़े रियासतों के सारे जितने मनसुबे दार थे उन्हों सब को भारत के समयधान के अंतरगत शयाशन वुश्ता के अटरगत आने के लिए हैं तरदार बल्लाब भाई पटेल जिननोंने देश को एक करने के लिए देश की एकता के लिए 562 रियासियों को देश के अंदर समिलित किया आज ऐसे लौक पुरिश का जनम देवने और आज पुरे देश के अंदर उनके जनम देवस को राश्ट्री एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है मैं सबी देश वासियों को विशेश तोर पर युवाओं को बढ़ाई देता हूँ आज इस परकार से रन फर यूनिटी का जोगे एक कारकरम जिसमें हजारों की संख्या में युवाओं ने भाग लिया आदरनी मुख्यमंत्री जी ने फ्लैग आफ किया